हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर Engineering Mathematics BSc student। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हर मैथमेटिक्स पूछा जाता तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही helpful है। या जो आई टेब है यहाँ पे जाके मेरे प्रीवियस Real Analysis पे जो मैंने वीडियोस अपलोड किए हैं, जहाँ पर मैंने सेट थ्योरी पढ़ाया, then उसके बाद मैंने बोल्जानो वाइस्ट्रास थ्योरम है, नेबरहुड है, इंटीरियर पॉइंट है, ये सब की वीडियोज़ मैंने अपलोड कर रखे हैं, तो प्लीज़ जाके देखिए, आपको बहुत ही अच्छा समझ में आने वाला है। और आज मैं आपके सामने समझाने वाला हूं connectedness एंड कॉम्पैक्ट के बारे में कि connectedness एंड compact set क्या होता है, इसके बारे में मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा Real Analysis के अंदर। तो स्टूडेंट देखिए यहाँ पे जो कॉम्पैक्टनेस में सबसे पहले बात करेंगे हम Open Cover के बारे में, क्योंकि compact set को समझने से पहले हमें यहाँ पे Open Cover समझना जरूरी है। तो open cover of a set क्या होता है, तो स्टूडेंट यहाँ पे हो रहा है कि let S is a subset of R where C is equal to हमारे पास यहाँ पे एक सेट दे रखा है A I such that I belongs to I with a collection of open set. Student ये जो C है ये कलेक्शन है ओपन सेट का, right. Then C is said to be open cover of S, मतलब ये जितने भी ओपन सेट्स हैं ये अगर ओपन सेट इस सेट S को पूरा कवर कर ले, मतलब इसका जो यूनियन है उसके अंदर ये सेट S चला जाए, राइट, है ना, तो वो हमारे पास क्या होता है स्टूडेंट, Open Cover होता है। देखो नाम से पता पड़ रहा है Open Cover, मतलब जितने भी ओपन सेट है वो उस सेट S को क्या कर ले, कवर कर ले, राइट, है ना। तो वो हमारे पास क्या होता है student, open cover of a set होता है। एग्जांपल देते हैं स्टूडेंट, यहाँ पे बात करते हैं एग्जांपल की। Let S is S is equal to R the real number, और हमने यहाँ पे C एक हमने यहाँ पे ओपन सेट का कलेक्शन लिया minus n to n, right, where n belongs to natural number, clear है। तो स्टूडेंट यहाँ पे क्या करेंगे, n belongs to natural number में n की वैल्यू एक बार मैं वन रखता हूं तो माइनस वन टू वन हमारे पास एक Open Cover आएगा, राइट। फिर माइनस टू रखेंगे तो माइनस टू से टू एक Open Cover आएगा, माइनस थ्री से थ्री एक Open Cover आएगा, ओपन सेट आएगा एक्चुअली फोर आएगा, ये माइनस फाइव आएगा। तो अगर आप इनको बढ़ाते जाएंगे तो इसमें ये माइनस इन्फाइनाइट से उधर प्लस इन्फाइनाइट चला जाएगा, जो पूरे रियल नंबर को क्या कर देगा, कवर कर देगा। देखो ये सेट जो एस है वो क्या है, सेट ऑफ रियल नंबर है। तो ये जो ओपन सेट का कलेक्शन है ये इस सेट एस को पूरा क्या कर रहा है, कवर कर रहा है। तो ये जो सी है ये ओपन का, ये जो होगा सी जो कलेक्शन होगा ये क्या हो जाएगा, इसका Open Cover हो जाएगा आर का। तो ये इसका Open Cover का बहुत ही अच्छा एग्जांपल है जिसको आप समझ सकते हैं, क्लियर है। इसमें बात करेंगे यहाँ पे अंडरस्टैंडिंग के लिए, वही मैं आपके सामने बताया कि let S be the set this है, है ना। तो ये आप देख रहे हो यहाँ पे अलग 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 ओपन सेट मिलके इस पूरे सेट एस को क्या कर रहे हैं, कवर कर रहे हैं। तो अगर ये कवर कर रहे हैं तो ये इसका क्या हो जाता है, Open Cover हो जाता है, राइट। अब Subcover की बात क्या होती है, the sub collection of open cover. Student जो हमारे पास Open Cover का जो कुछ सेट है, है ना, ठीक है, of any set is called a sub cover. तो जो भी हमारे पास ओपन कवर्स हैं उनका जो सब कलेक्शन होगा वो हमारे पास क्या होगा, सब कवर होता है। जैसे हमारे पास सब ग्रुप होता है या आ, सब स्पेस होता है, उसी टाइप का यहाँ पे एग्जाम्पल होता है। इसमें एग्जाम्पल लें हम यहाँ पे, जैसे कि माइनस एन से एन है, इसमें ये हमारे पास क्या होता है, open cover होता है, जो मैंने अभी आपके सामने एग्जाम्पल दिया। तो minus three N to three N ये हमारे पास क्या होगा, इसका सब कवर हो जाएगा सी का, राइट, है ना। तो both are the open cover and of R, but C dash is a sub cover of C, right. तो ये समझने की जरूरत है। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट अगला एग्जांपल, अगला जो कंसेप्ट है वो समझते हैं हम। इसमें यहाँ पे compact set का मतलब क्या होता है समझ लीजिए। If a finite sub cover, student मैंने अभी आपके सामने एग्जांपल दिया था कि माइनस एन टू एन हमने एक एग्जांपल लिया नेचुरल नंबर का, तो वहाँ पे minus one to one, minus two to two, minus three to three, ये हमारे पास बहुत लाइक इनफाइनाइट हमारे पास ओपन कवर्स थे, राइट, जो उस सेट को क्या कर रहे थे, कवर कर रहे थे। पर स्टूडेंट यहाँ पे कॉम्पैक्ट में थोड़ा सा डिफरेंट कंसेप्ट हो जाता है कि अगर हमारे पास कुछ फाइनाइट open cover है, क्या है, if finite sub cover, sorry finite sub cover of S is contained in each open cover of any set S, then S is called compact set. इसमें यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो finite subcover, कोई भी हमारे पास open cover है उसके क्या होते हैं, सब कवर्स होते हैं, राइट। तो ये बोला जा रहा है कि if a finite sub cover of S contained in each open cover, जितनी भी हमारे पास open cover है उसके अंदर अगर finite subcover contain करता है अगर किसी भी सेट के अंदर, तो वो हमारे पास क्या होता है स्टूडेंट, compact set होता है। एक एग्जांपल देके समझाना चाहूंगा, इसमें एग्जांपल ले लीजिए। मान मान लीजिए finite subset of real number is compact, है ना। हमें ये आ, देखना है कि जो भी हमारे पास रियल नंबर का फाइनाइट सबसेट है वो क्या होगा, कॉम्पैक्ट होगा। तो एक एग्जांपल देके समझा रहा हूं। तो इसमें मान लीजिए हमने एक सेट एस ले लिया, राइट, एक सेट एस ले लिया, one, A one, A two, A N be the finite set, right, and G be the family of sub cover. हमने एक जी एक फैमिली सब कवर की, राइट। तो इसमें हम सम, आप समझने की कोशिश करेंगे यहाँ पे जितने भी हमारे पास ये जो ओपन ये ए वन ए टू जितने भी पॉइंट्स पॉइंट सेट्स के पॉइंट है, राइट, अगर इसको हम कंटेन करवाए तो इसमें यहाँ पे बात करेंगे, ये हमारे पास इसका आएगा, राइट, एक open cover यहाँ आ जाएगा, एक open cover यहाँ आ जाएगा, एक open cover यहाँ आ जाएगा। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए कि there is open set containing each A I, मतलब हमारे पास एक ओपन सेट है जो हर मतलब हर एक आ, इसको एलिमेंट को क्या कर रहा है यहाँ पे कंटेन कर रहा है, क्लियर है। तो अब यहाँ पे हमारे पास चूंकि ये एलिमेंट फाइनाइट है तो यहाँ पे हमारे पास जो कवर होगा वो भी क्या होगा, फाइनाइट सब कवर होगा, है ना, जो हर ओपन को इस, इस एलिमेंट को क्या कर रहा है यहाँ पे कवर कर रहा है, राइट। तो S is a finite, then open set containing A I are finite, है ना। जो जितने भी हमारे पास ओपन सेट है जो इन एलिमेंट को कवर कर रहे हैं वो हमारे पास क्या होंगे, फाइनाइट होंगे। And then G has a finite sub cover of S. तो हमारे पास जो जी होगा, चूंकि एस फाइनाइट है तो जी हमारे पास जो होगा वो क्या होगा, फाइनाइट सब कवर होगा एस का, तो एस हमारे पास यहाँ क्या हो जाएगा, कॉम्पैक्ट हो जाएगा। तो इसमें मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हैनबॉरल थ्योरम है जिसको हम पढ़ने वाले हैं। तो हैनबॉरल थ्योरम यही बोलती है कि अगर कोई भी हमारे पास क्लोज सेट है एंड uh, हमारे पास क्या है, बाउंडेड है, तो हमारे पास क्या होता है, कॉम्पैक्ट होता है। तो ये मैं आपको आगे बताऊंगा, है ना। तो इसको देखते हैं अभी, एग्जाम्पल टू लेते हैं। Thus R set of real number is not compact. तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि इसका एग्जांपल मैंने भी आपके सामने दिया, हैन बोरल थ्योरम। इसमें हैन बोरल थ्योरम क्या बोलती है कि every open cover of close and bounded, है ना। तो अगर कोई भी सेट क्लोज एंड बाउंडेड है तो वो हमारे पास क्या होता है, कॉम्पैक्ट होता है। पर आप रियल नंबर में एग्जाम्पल देखेंगे तो रियल नंबर हमारे पास क्या होता है, क्लोज सेट तो होता है पर सुनिए बाउंडेड नहीं होता है, और बाउंडेड नहीं होने की वजह से हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा, Compact set नहीं होगा, है ना। और एग्जांपल देख सकते हैं, we know that R has a open cover C, है ना। इसमें हमारे पास open cover है C minus N to N. पर स्टूडेंट जब हम रियल नंबर को कवर करते हैं तो हमारे पास यहाँ पे इनफाइनाइट ऑफ सब कवर्स की जरूरत पड़ती है ना। आपने देखा minus one to one, minus two to two, minus three to three, तो इनफाइनाइट सब कवर होकर पूरा रियल नंबर को क्या करते हैं, वो कवर करते हैं, right. Has C has a infinite sub cover like this, right. और अगर वो इनफाइनाइट सब कवर होगा, जबकि हमारे पास कॉम्पैक्ट की परिभाषा के अंदर क्या होना चाहिए, फाइनाइट सब कवर होना चाहिए, इसलिए यहाँ पे क्या होगा स्टूडेंट, ये कॉम्पैक्ट नहीं होगा। हैन बोरल थ्योरम क्या बोलती है कि एवरी, मैं स्टूडेंट बताना चाहता हूँ कि मेरा जो नेक्स्ट वीडियो आने वाला है जिसके अंदर मैं हैन बोरल थ्योरम का प्रूफ बताने वाला हूँ, राइट। तो ये बोल रहा है कि every open cover of a close and bounded subset of S of a real number contain a finite subcover of S, that is every closed and bounded subset of R is compact, है ना। अगर कोई भी हमारे पास सेट है जो क्लोज्ड है एंड बाउंडेड है तो वो हमेशा क्या होगा स्टूडेंट, कॉम्पैक्ट होगा। फॉर एग्जांपल जैसे एक क्लोज सेट है जीरो वन, है ना, तो इसमें क्लोज भी है और हम जानते हैं जीरो और वन इसके अपर एंड लोअर बाउंड है, तो इसमें ये कॉम्पैक्ट हो जाएगा, right. But R is not compact set because it is not a bounded, right. तो ये ध्यान देने की आवश्यकता है, क्लियर है। तो इस पे काफी सारे क्वेश्चंस बनते हैं। अब इसमें बात करेंगे connected set और डिस्कनेक्टेड सेट के बारे में। पर स्टूडेंट connected set को समझने से पहले हमें डिस्कनेक्टेड सेट के बारे में समझना पड़ेगा। सो डिस्कनेक्टेड सेट क्या बोलता है, ध्यान दीजिए यहाँ पे डिस्कनेक्टेड सेट के बारे में क्या बोलता है। A subset S of a real number is said to be disconnected. Student अगर कोई भी हमारे पास subset S of real number is said to be disconnected if there exists a disjoint open set A and B, मतलब अगर दो हमारे पास कोई disjoint open set है, है ना, सच that उनका यूनियन जो है वो S के बराबर आ रहा है, पर अगर एक का क्लोजर और दूसरा सेट लूं उसका इंटरसेक्शन फाइव होना चाहिए, या फिर पहला सेट और दूसरे का क्लोजर अगर हमारे पास फाइव है तो student where A and B is not equal to five, तो वो हमारे पास क्या होता है स्टूडेंट, डिस्कनेक्टेड सेट होता है। एक एग्जांपल देके समझाना चाहूंगा, बहुत सिंपल कंसेप्ट है। इसमें एक एग्जांपल लेते हैं, राइट। ये हमारे पास एग्जांपल दे रखा है ना, जीरो वन एंड टू थ्री हमने यहाँ पे क्या करा, एक ओपन सेट, दो ओपन सेट लिए, ये ए और हमारे पास ये क्या है, बी है, राइट। इसमें ये हमारे पास ए सेट है और ये हमारे पास बी सेट है, है ना। इसको जीरो वन एंड वन टू भी ले सकते हैं, अभी हमने जीरो वन एंड टू थ्री लिया है, चलेगा, कोई इशू नहीं है। इसमें ये हमने ए ले लिया और ये हमारे पास बी ले लिया। अब इसमें हम जानते हैं ये ओपन सेट है तो इसका जो क्लोजर होता है वो क्या होता है स्टूडेंट, हमारे पास क्लोज इंटरवल हो जाता है। स्टूडेंट अगर आपको क्लोजर के बारे में प्रॉब्लम है तो यहाँ पर आई टेबल जाके मेरे वीडियोस देख सकते हैं जहां पर मैंने पूरा समझा रखा है क्लोजर एंड डिराइव्ड सेट और उसके बारे में, राइट। तो आप देख सकते हैं। इसमें ये हमारे पास वो लिमिट पॉइंट का वीडियो इसके अंदर, राइट। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा स्टूडेंट, इसका इसका क्लोजर हो जाएगा और इसका क्लोजर जो होगा वो हमारे पास ये होगा स्टूडेंट, ये टू थ्री है, इसका क्लोजर ये ऊपर बाहर है, है ना, तो ये क्लोजर हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे स्टूडेंट, इसका इसके साथ मतलब ए ए बार का बी के साथ इंटरसेक्शन, सुन इसके साथ इंटरसेक्शन रखें तो कोई भी एलिमेंट कॉमन नहीं आ रहा है ना, फाइव आ रहा है, राइट। इसी टाइप से हम बात करें कि ए, ये ए हमारे पास है, इसका अगर मैं बी के साथ इंटरसेक्शन होती है भी फाइव आ रहा है, तो सुन ये हमारे पास जो सेट होगा ये क्या होगा, डिस्कनेक्ट होगा। और हम सीधे सीधे और शुद्ध भाषा में समझने की कोशिश करें तो ये हमारे पास रियल लाइन है, इसमें ये कोई हमारे पास जीरो है और ये वन आ रहा है, ओपन सेट है, राइट, और ये हमारे पास टू है और ये हमारे पास थ्री है। तो इसमें आप देख रहे हो ये वैसे भी डिस्कनेक्टेड है। डिस्कनेक्टेड का मतलब ये होता है कि बीच में कहीं आ, आ, मतलब प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, वो connected set होना चाहिए, राइट। फॉर एग्जांपल जैसे अगर कोई भी हम एग्जांपल ले लें यहाँ पे, जैसे मैं आपके सामने एग्जांपल ले लूँ कि ये मैंने लिया जीरो है और ये वन है, और यहाँ पे मैंने क्लोज इंटरवल ले लिया वन एंड टू, है ना, ये क्लोज ले लिया, तो सुन यहाँ पे आप देखोगे तो connected set हो जाएगा, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक सीधा हमें मिल जाएगा। गेटिंग my point और नॉट, है ना। तो ये आपको समझने की जरूरत है, पर ये हमारे पास डिस्कनेक्टेड होगा because disconnect connected की डिस्कनेक्टेड की परिभाषा में ए और बी दोनों ओपन सेट होने चाहिए, राइट। पर मैंने एक ओपन लिया और एक क्लोज लिया, है ना। अगर आप दोनों ओपन लेंगे तो हंड्रेड परसेंट वो क्या होगा, डिस्कनेक्टेड होगा। हाँ, एक ओपन ले लिया और एक क्लोज ले लिया तो हम ये कह सकते हैं कि वो क्या हो जाएगा, कनेक्टेड हो जाएगा, है ना। तो ये ध्यान देने की जरूरत है। तो इसमें ये परिभाषा आती है नेक्स्ट वाले की कि connected set क्या मतलब a set which is not disconnected, है ना, then it is called connected set. अगर कोई भी सेट हमारे पास डिस्कनेक्टेड नहीं है तो वो क्या होगा, कनेक्टेड होगा। तो ऑब्वियसली यहाँ पे डिस्कनेक्टेड में हमारे पास दोनों जो सेट होंगे अगर ओपन लेंगे तो हंड्रेड परसेंट नहीं होगा, तो आप कुछ ऐसे एग्जांपल लेंगे जो ओपन नहीं हो, राइट। सो स्टूडेंट यही मैंने आपके सामने एग्जांपल लिया हूँ कि S is equal to zero one and close interval one two है, है ना, is connected. तो स्टूडेंट सामने देख रहा है, अगर आप इसको रियल लाइन पे भी दिखाने की कोशिश करोगे यहाँ पे, तो रियल लाइन पे आप बहुत ईजिली इसको एक्सप्लेन कर सकते हो कि ये हमारे पास जीरो और वन है, राइट, है ना, और ये हमारे पास यहाँ पे क्लोज इंटरवल हो रहा है जो वन से टू पे जा रहा है, तो हंड्रेड परसेंट ये जो सेट होगा ये कनेक्टेड होगा, क्योंकि इधर क्लोज है और इधर इधर ओपन है और इधर क्लोज है, तो ये connected set हो जाएगा। आप यूं भी समझ सकते हो। और अगर आप एग्जाम्पल भी लोगे तो हमारे पास ये परिभाषा में आपके पास चूंकि एक ओपन और एक क्लोज है तो हंड्रेड परसेंट यहाँ पे क्या होगा, ये डिस्कनेक्टेड नहीं होगा, ये क्या हो जाएगा, कनेक्टेड हो जाएगा, right. So every interval is a connected set. Student कोई भी जो इंटरवल होता है वो हमेशा क्या होता है, कनेक्टेड होता है, है ना। R is connected set. Student real number जो होता है वो हमारे पास क्या होता है, कनेक्टेड होता है। आगे और भी मैं एग्जाम्पल और इस पे बेस्ड थ्योरम लेने वाला हूँ जो आपको समझ में आएगा। स्टूडेंट जस्ट मैंने इंट्रोडक्शन लिया ताकि आपको कनेक्टेड और डिस्कनेक्ट के बारे में थोड़ा सा इंफॉर्मेशन मिले। अल्टीमेटली कनेक्टेड का मतलब ये होता है कि जो भी सेट है हमारे पास उनके बीच में कहीं कोई एलिमेंट छूटना नहीं चाहिए, वो पूरा उसको क्या करना चाहिए, कनेक्ट करना चाहिए। अगर कोई एलिमेंट छूट रहा है, जैसे अगर दो ओपन सेट ले लिए, मान लीजिए आपने ये दो ओपन सेट ले लिए, गेटिंग my point, ये दो ओपन सेट ले लिए, राइट, ये हमारे पास जीरो टू वन है और ये वन से टू है, तो सुन यहाँ पे जो वन एलिमेंट होगा वो काउंट नहीं होगा। अगर मैं आप मैं आप इसको सीधा जीरो से टू नहीं लिख सकते, गेटिंग my point और नॉट, क्योंकि यहाँ पे वन छूट जाएगा, राइट, तो ये कनेक्टेड नहीं होगा, आप ये समझ सकते हैं, गेटिंग my point और नॉट। तो ये बहुत ईजिली हम इस तरह से इसको समझा जा सकता है, राइट। तो स्टूडेंट यही मैं आपको समझाना चाह रहा था, और मुझे लगता है कि जो ये आज मैंने आपके सामने पढ़ाया, कनेक्टेड है, compact set है, तो ये आपको समझ में आएगा। नेक्स्ट जो मैं अगला वीडियो लेके आने वाला हूँ जहां पर मैं हैन बॉरल थ्योरम का प्रूफ आपके सामने बताने वाला हूँ, तो बने रहिए मेरे साथ, बहुत ही अच्छा कंटेंट मैं आपके लिए अपलोड कर रहा हूँ। लास्ट में मेरी प्लेलिस्ट देख सकते हैं। इसमें ये जो प्लेलिस्ट है मेरे नए वाले चैनल की, जहां पर IIT-JAM GATE पे मैं वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ। इसमें ये है, ये RealAnalysis की जो मैंने वीडियोस अपलोड किए हैं, जहां पर मैंने आपके सामने यहाँ पे इंटीरियर पॉइंट है, नेबरहुड है, लिमिट पॉइंट है, देन और भी मैंने अभी यहाँ पे थ्योरम बालजोना के थ्योरम का प्रूफ बताया, तो वो आप सभी यहाँ पे प्लेलिस्ट देख सकते हैं। So thank you so much for watching me. अच्छा कंटेंट लगता है तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। Thank you so much, bye bye.